सुमझतार को हासिल गिया है इनके लिए ताली होना चाहिए इनकी एक छोड़ी बहन आई है तो सबसे पहले इनके बहन से जान दें कैसा लगा बिटाएं अन्मे आक सभी को बुट्यांसी अज मैं अपने ये दीदी का जो आई-मसी कंपटी में जो जॉइन किया इनोंने तो मैंने भी आज जोचा कि दीदी ने बुलाया मैंने इनिवाइट किया कि आकर आप भी देखो कैसे करें मुझे यहां आकर बहुत अच्छा लगा और सबसे अच्छे इसलिए लगा है कि दीदी की सफलता में मैं देखी बहुत ही अच्छा लगा बहुत मैं भी अब इसमें जोइन करना चाहती हूँ दीदी के साथ दूर्गा प्रियंका सो प्लीज दूर्गा प्रियंका जी प्लीज कम आं दा स्टेज दौर्ड़ते हुए आप आजाए एक मालम पे बैदेगे थाए खुआ हुआ है कहां है कहां है कहां है कहां है तो प्लीज अप्लीज आप दूर्गा प्रिया ओड़ते हुआ है बातिरों से लोगा बातिरों से बातिरों लिट है अज इनके पोच्टी हुँ आज इन्होंने अपनी फ्रैंड के सिस्टर के मैं विल्गम में आई हुई है आज इनको कैसा लगा और यह ilzum कैसा लगा इनको तो मैं पोचना चाहोंगी अपना नाम और आज का प्रोग्राम कैसे लगा मेरे नाम प्रियंका है और आज का यह सुब बहुत अच्छा लगए यहाँ देखकर आई अमसी करना चाहोगे आप भी बिल्कुल यहाँ का इंजुआए किसी को जी मैं आप ही अपना नाम गाउं और आज का प्रोग्राम कैसा लगा आपको जी मेरे नाम दुरगवती है मैं मानिपूर से हूँ और में जी आज का प्रोग्रम बहुत अच्छा लगए मैं भी करना चाहती हूँ ठीक है अब यह बहुत महान लीडर है सच बता दू जब इनको देखती हूँ ना तो आधा मतलब मैं इतना भाज आती हूँ और इनकी बोले मुझे बहुत पसंद है मैं जब इतके पास खेड़ में जाती हूँ तो मैं इनकी तारिफ बहुत करती हूँ क्योंकि बोलती बहुत अच्छा है यह और यह हमारे बहुत जंड चेयर्मेन के लेवल में आने वाली है तो मैं बहुत बहुत धन्वाद एडवांस में दे रही हूं इनको और अपना नाम गाउं और पहली इंकम और आज आगे का टार्गेट क्या है धन्वाद मैं दीपा चाधरी और मैं सतना जिले से बिलाओं करती हूं अमर पार्टन ये कटहां मजगाओं मेरा गाउं है और यानि कि इसके प्रोडेक्ट तो जो हमें बहुत पहले से यूज़ करती थी और मुझे विश्वाद था मेरा एजुकेशन है मैं डवाले में हूं और भी एड़ है और हम इसा से मतलब प्रयास वहता था कि जब पढ़ने के बाद सब लोग सोचते हैं कि हम नौकरी करें लेकिन हो गया साथ किस्मत आई-मसी में आना था मुझे तो इसी वज़े से मैं सफल नहीं हो पाई क्योंकि वजिकन अहरक मतलब था मतलब दो तीन नमवर से में ऑफेट मेरा दो नमबर से रह गया और एंपीट जो है मेरा टीन नमबर से एक बार रह रह चुका मतलब रह गया तो आव जब से मैंने आई-मसी जोईन किया तो मुझे लगा कि अम मुझे नौकरी नहीं कर नीं और जॉइन फिर मैंने अभी मतलब पिछले साल में जुलाई में मैंने जॉइन किया था लेकिन किसी कारणों के वज़े से मैं काम नहीं कर पाई थी और अभी फिर एक मही ने पहले ही मैंने इस्टार्ट किया और एनकी सिखुमार दीदी है माई जुहें उन्होंने मुझे बोला कि आप काम करिये हम आपका साथ देंगे और सभी सीनियर लीडरों के साथ मिला हमारे महागुरू जुहें सिखुमार सर जी को बहुत बहुत धन्यवाद और शिकमाई दीली को भी बहुत बहुत धर्वाइब चाहिए तब एक बार जोड़ा प्लाटिम होई चाहिए तिकि उपना साथ मिला और मैंने एक महीने के अंदर ही सुपर इस्टार्फ जो है एचीव किया और इसी तरह ते सर अपना असिरवाद बनाए रहे है तो मैंजा से जाच है महीने के अंदर ही चेयर्मेन बनूगी और इस महीने का मेरा टार्गेट है कि मैं डारेट गोर्ड बनना चाहती है तो थैंक यू